हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है work from home यानी कि घर से काम पर Avyud academy के इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे उन data entry jobs के बारे में जिसे आप घर बैठे ही ऑनलाइन करके अपने लिए एक अच्छी इनकम कर सकते हैं। बस आप बने रहें हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक, ताकि आपको ऑनलाइन data entry jobs की बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी मिल सके। हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सारे वीडियोस के लिंक डाल दिए हैं जो हमने जॉब पोर्टल्स पर रजिस्ट्रेशन और जॉब बिडिंग पर बनाए हैं। आप उसे ज़रूर देखें, खुद को इन जॉब पोर्टल्स पर रजिस्टर करें और अपने लिए जॉब बिड करके पैसा कमाएँ। data entry का काम उन सभी लोगों के लिए एक अच्छा ऑप्शन है जो कि ज़्यादा क्वालिफाइड नहीं है और घर से ऑनलाइन काम करके अपने लिए अच्छी इनकम करना चाहते हैं। data entry का काम हाउसवाइफ्स, स्टूडेंट, रिटायर्ड लोग या वे सभी लोग जो कि घर से काम करके अपने लिए अतिरिक्त इनकम करना चाहते हैं, वह इस काम को कर सकते हैं ऑनलाइन। यदि आप घर से या अपने खाली समय में data entry का काम करना चाहते हैं तो जो सबसे पहली आवश्यकता है वह है कि आपके पास एक पर्सनल कंप्यूटर और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। अगर आपके पास आपका अपना पर्सनल कंप्यूटर या इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है कि आप इस काम को कैसे कर सकते हैं। अगर आपके पास स्मार्टफोन और नेट कनेक्शन है तो भी आप ये काम आसानी से अपने स्मार्टफोन से कर सकते हैं और अपने लिए एक अच्छी इनकम कर सकते हैं। तो ये समझिए कि ये काम अगर आपके पास स्मार्टफोन है तो बिना इन्वेस्टमेंट के आप अपने घर से और अपने फ्री समय में करके अपने लिए एक अच्छी इनकम कर सकते हैं। data entry जॉब के लिए आपको कंप्यूटर और इंटरनेट का भी नॉलेज होना चाहिए, यानी कि या तो आपको कंप्यूटर और नेट चलाना आना चाहिए या स्मार्टफोन पे भी data entry काम करने का नॉलेज होना चाहिए। इसके अलावा data entry जॉब या काम करने के लिए आपको टाइपिंग और इंग्लिश भाषा का भी ज्ञान होना चाहिए। आपको अंग्रेजी में पढ़ना, लिखना और समझना आना चाहिए। साथ ही आपकी टाइपिंग स्पीड भी कम से कम 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अंग्रेजी का आना आवश्यक है क्योंकि data entry का काम ज़्यादातर इंग्लिश में ही अवेलेबल होता है। Data entry job कई तरह के होते हैं और आपके पास काफ़ी चॉइस होता है कि आप अपनी योग्यता और रुचि के अनुसार या अपनी योग्यता, एक्सपीरियंस और रुचि के अनुसार काम चुन सकते हैं। इस वीडियो में हम चार आम तरह के data entry जॉब्स की बात करेंगे। तो दोस्तों, अब चलिए हम बात करते हैं उन चार तरह के data entry जॉब्स का, जिसके बारे में हमने आपको बताया था कि वह आम तरह के data entry जॉब्स हैं और कोई भी व्यक्ति इसको, जो data entry जॉब है जो और जिसके बारे में हम सबसे पहले डिस्कस करने जा रहे हैं, उसको हम कहते हैं क्लीनिंग ऑफ डाटा या डाटा स्क्रबिंग या स्क्रबिंग ऑफ डाटा, जैसे भी चाहें आप उसे बुला सकते हैं। इस काम में आपको जो काम करना होता है वो ये है कि गलत डाटा को खोजकर, जो कि डाटा टेबल आपको मिलती है उसमें से गलत डाटा को खोजकर आप उसे हटाते हैं या फिर उसे ठीक करते हैं। यह डाटा टेबल या जो डाटाबेस आपको मिलता है जिसमें आपको ये संशोधन या करेक्शन करना होता है, जिससे आप डाटा ढूंढते हैं और ठीक करते हैं, वह या तो वर्ड फाइल में होता है या एक्सेल स्प्रेडशीट में हो सकता है। तो आपको वर्ड फाइल में और स्प्रेडशीट में काम करना आना चाहिए, एक्सेल स्प्रेडशीट में काम करना आना चाहिए। एक और तरह का data entry जॉब है, आपको जरा टेक्निकली ज़्यादा साउंड होना चाहिए, आ, होना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह के data entry वर्क में आपको लेटर राइटिंग करना पड़ता है, मेल लिखना पड़ता है, रिपोर्ट राइटिंग करनी पड़ती है। इसके अलावा आपको ग्राफ्स और टेबल भी बनाना पड़ सकता है। इसलिए आपको इस तरह की जो सारे काम में जो हुनर लगता है, जो स्किल लगते हैं, जो टेक्निक लगता है, उसकी आपको ट्रेनिंग होनी चाहिए। आपको इनमें इस, इस काम के लिए न केवल इंग्लिश पढ़ना या लिखना आना चाहिए, बल्कि आपका ग्रामर और राइटिंग स्किल भी अच्छी होनी चाहिए, तभी आप लेटर राइटिंग, मेल राइटिंग या रिपोर्ट राइटिंग कर सकते हैं। तो इस बात में ध्यान देना होगा कि ये काम थोड़ा टेक्निकली और क्वालिफाई, क्वालिफिकेशन वाइज भी ज़रा ज़्यादा होना चाहिए और एक्सपीरियंस वाइज भी आपको इसमें थोड़ा और कामों से ज़्यादा एक्सपीरियंस होना चाहिए। जो तीसरे तरह का काम का काम है वो टाइपिंग वर्क है। ज़्यादातर वर्क जो data entry का होता है वो टाइपिंग होता है। तो यह एक बहुत ही रेगुलर एंट्री वर्क आप इसको मांगे, जिसमें आपको टाइपिंग का काम, आपको इस काम को करने के लिए सबसे पहली आवश्यकता है कि टाइपिंग आनी चाहिए।
कंप्यूटर या मोबाइल पर काम करना आना चाहिए, यानी टाइपिंग करनी आनी चाहिए, और आपकी टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अगर आपकी स्पीड कम है तो कोई बात नहीं, आप ज़्यादा देर काम करके उस काम को पूरा कर लेंगे और धीरे-धीरे आप अपनी स्पीड भी बढ़ा सकते हैं। तो आपको ये काम आसानी से करना चाहिए, क्योंकि टाइपिंग के लिए अगर आपको नहीं भी आती है तो आजकल नेट पे आप कई जगह से उसे डाउनलोड करके भी सीख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको इंग्लिश की जो है अच्छी जानकारी होनी चाहिए, यानी कि आप अंग्रेजी अच्छी तरह पढ़ और लिख सकें, तभी आप टाइपिंग कर पाएंगे। एक और आसान डाटा एंट्री जॉब है जहां आपको टाइपिंग का काम एक्सेल स्प्रेडशीट शीट में करना होता है, माफ कीजिएगा, एक्सेल स्प्रेडशीट में करना होता है। इस तरह के डाटा एंट्री में आपको एक्सेल स्प्रेडशीट के हर सेल में जो डाटा है, डाटा को सेल में टाइप करके फिल करना पड़ता है। मतलब जो एक्सेल शीट में जो सेल्स होते हैं उसके अंदर आपको डाटा को टाइप करना पड़ता है। तो इसलिए आपको इस तरह के डाटा एंट्री के काम में आपको टाइपिंग, इंग्लिश, इंटरनेट, साथ में एक्सेल का नॉलेज होना जरूरी है। पर इसके लिए आपको एक्सेल का बहुत बड़ा महारत नहीं हासिल होना चाहिए कि आपको फार्मूला भी आए और आपको उसमें और तरह के काम करने हैं, बट आपको टाइपिंग वगैरह आए और आप उसको सेल में अच्छी तरह से आ, करके और पूरे डाटा को ढंग से करके आप दे सकें। तो इतनी जानकारी आपको चाहिए। इस सभी तरह के डाटा एंट्री वर्क में पेमेंट आपको आपके काम करने के एक्सपीरियंस और काम करने के एक्यूरेसी पर निर्भर करता है। एक्सपीरियंस तो मैंने इसलिए बोला क्योंकि तभी आप इस काम को कर पाएंगे और अच्छी तरह कर पाएंगे, पर एक्यूरेसी पे ही मेन पेमेंट होती है। आप अगर कोई गल, कोई गलती करते हैं तो आपको उसके पेमेंट में कमी आती है या आपकी रेटिंग घटती है। हम आपके लिए अपने अगले वीडियो में कुछ माइक्रो डाटा एंट्री जॉब्स हैं उनकी जानकारी लेकर आएंगे। तो दोस्तों आप उस वीडियो को भी देखना ना भूलिए। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों अगर आपके पास कोई सवाल है इससे रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछें, हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में उस सवाल का सबसे ऑथेंटिक और सटीक जवाब देंगे।